तो नेक्स्ट कुछ वीडियोस में हम लोग Nuclear Fission के ऊपर काफ़ी बात करने वाले हैं। काफ़ी बोले तो बहुत बात करेंगे, इतनी बात करेंगे कि आप पक जाओ। हम एटलीस्ट पाँच छः वीडियोस करेंगे और Nuclear Fission को अलग अलग नज़रिए से देखने की कोशिश करेंगे। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि Nuclear Fission एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ये ऑल टाइम ग्रेट डिस्कवरीज में से एक डिस्कवरी है। तो अगर देखो काफ़ी और डिस्कवरी जो है वो ऑल टाइम ग्रेट डिस्कवरीज हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज हैं। For example theory of relativity हो गया, ग्रेट डिस्कवरी नेचर के बारे में आपको बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता है, लेकिन रोज़मर्रा के लाइफ में इतना यूजफुल नहीं है। Fission on the other hand रोज़मर्रा के लाइफ में बहुत यूजफुल है। और यूजफुल और फायदेमंद को मामूली वाला फायदेमंद नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक JUICER होता है, उसमें संतरा डाला, जूस निकलता है, फायदेमंद है। यहाँ पे हम लोग अलग ही लेवल के फायदे की बात कर रहे हैं, JUICER वाला फायदेमंद नहीं है ये, JUICER भी फायदेमंद है, लेकिन ये अलग लेवल के फायदे की बात कर रहे हैं हम लोग। और खाली इंसानों के फायदे की बात नहीं कर रहे हम लोग, पूरे प्लानट अर्थ, पूरा प्लानट और जितने भी जीव जंतु उसमें हैं उसके फायदे की बात कर रहे हैं, उस लेवल की बात कर रहे हैं हम लोग। तो अब अगर आप देखो सबसे ज़रूरी चीज़ हमारे लिए क्या है, एनर्जी है। एनर्जी का जो रूप जो हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं वो है बिजली। बाकी जितने भी तरीके हैं बिजली पैदा करने के लिए, उससे बहुत पोल्यूशन होता है, उससे काफ़ी वेस्ट मटीरियल इन्वायरमेंट में जाता है। तो हम अपने इन्वायरमेंट को, अर्थ को, प्लानट को गंदा कर रहे हैं, पल्यूट कर रहे हैं, ख़राब कर रहे हैं। तो जिस प्लानट में हम रह रहे हैं अगर उस वो ख़राब होगा तो जितने भी जीव जंतु वहाँ पर रह रहे हैं, हम इंसान, जीव जंतु, पौधे, जो भी रह रहा है यहाँ पे, उनकी लाइफ को हम खतरे में डाल रहे हैं। लेकिन Nuclear Fission में वो कैपेबिलिटी है, क्षमता है कि अपने को बहुत ज़्यादा मात्रा में, दिमाग ख़राब लेवल मात्रा में क्लीन एनर्जी, साफ एनर्जी दे सके। आप मेरे से डिसएग्री कर सकते हैं कि भाई एनर्जी यहाँ पे जो पैदा होती है वो क्लीन नहीं होती है, यहाँ पे भी वेस्ट पैदा होता है, यहाँ पे अलग किस्म का वेस्ट पैदा होता है, कभी डिफरेंट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन अगर आप कंपेयर करो इसको फॉसिल फ्यूल से, कोयले वोले जला कर जो हम बिजली पैदा करते हैं उसके साथ, तो ये बहुत ही क्लीन सोर्स है एनर्जी का। साफ और जैसे हमने बोला बहुत ज़्यादा एनर्जी, अगर आप देखो हम इंसानों की जो भूख है एनर्जी के लिए वो कम नहीं होने वाली है, वो दिन ब दिन बढ़ने ही वाली है। अगर अपने को उस भूख को मिटाने का है तो ये एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है, जरिया है। तो आज हम एक सिंपल से एग्जाम्पल यूज़ करके आपको Intution देंगे कि भाई कितनी ज़्यादा एनर्जी आप पैदा कर सकते हो यहाँ पे, ताकि आपको थोड़ा आइडिया मिले कि भाई ये इतना इंपॉर्टेंट प्रोसेस क्यों है और हम क्यों इस पर इतना टाइम स्पेंड करेंगे। तो आप में से काफ़ी लोग मेरे को पूछते हैं कि मेरे को कॉन्टैक्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है। तो आजकल मैं इंस्टाग्राम पे एक्टिव हो रहा हूँ, आप मेरे को मैसेज कीजिए प्लीज़ वहाँ पे, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने की। तो हमारे पास यहाँ पे हंड्रेड वाट का Bulb है। अलग अलग तरीके हैं जिससे आप बिजली पैदा कर सकते हो, अलग अलग तरीकों से हम लोग इसको चलाने की कोशिश करेंगे। शर्त बस इतनी है कि कोई बाहों में संभाले। बादा तो बादा है, मैं जहर भी पी जाऊँ मैं कत्ल, शर्त बस इतनी है कोई बाहों में संभाले। इसको भी कोई बाहों में संभालने वाला चाहिए, ज़्यादा कहीं बाहों में फट के हालत टाइट हो जाएगी, मत संभालो इसको बाहों में। अब शर्त बस इतनी है कि भाई जो भी मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो बिजली पैदा करने के लिए, कोयला हो गया, पानी हो गया, जो भी है, जो भी मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो, खाली एक किलो एक किलो उसको यूज़ करोगे और उससे आप बिजली पैदा करोगे, देखेंगे भाई कितनी देर तक आप इस Bulb को जगा सकते हो। तो पहले देखते हैं जो नॉर्मल आपके कॉमन सोर्सेज हैं बिजली पैदा करने के, कोयले का जलाना हो गया, पानी का गिराना हो गया। तो अब अगर आपके पास एक किलो पानी है जिसको आप पचास मीटर से गिराते हो बिजली पैदा करने के लिए और Bulb जलाते हो, तो ये Bulb पाँच सेकंड तक जलेगा। एक किलो कोयला है अगर आपके पास, उसको जलाते हो तो ये Bulb आठ घंटे तक जलेगा। तो अब देखते हैं ये Bulb अगर आपको फिशन के जरिए बिजली पैदा करके जलाना हो तो। अब अगर आपके पास एक किलो यूरेनियम ऑक्साइड है जो आप न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज़ करते हो फ्यूल की तरह, तो आप इस Bulb को ऑलमोस्ट 700 साल तक जला सकते हो। कहाँ पे आठ घंटे तक, कहाँ पे 700 साल। एक किलो यूरेनियम ऑक्साइड से आपकी आने वाली ऑलमोस्ट 10 पुश्तें, 10 पीढ़ियाँ, 10 जनरेशन्स इस Bulb का मज़ा ले सकती हैं। तो जाने से पहले ऐसा एक Bulb जलाओ और देख के चले जाओ अपनी जनरेशन को। आपके आने वाली 10 जनरेशन में किसी के पास ना पढ़ने का बहाना रहेगा कि बिजली नहीं थी हमारे पास, या फिर आपका नाम ख़राब नहीं करेंगे बोल के कि भाई हमारे घर में बिजली नहीं थी, हमको स्ट्रीट लाइट में पढ़ना पड़ा। दस जनरेशन। तो अगर आप एक बहुत ही दरिया दिल इंसान हो, दस पीढ़ियों की मदद करने के बावजूद भी आपका और मदद करने का मन है, तो आपके लिए उसका भी मौका है। तो अगर आप देखो यूरेनियम ऑक्साइड में जो यूरेनियम होता है न्यूक्लियर रिएक्टर में, उसमें सारा का सारा यूरेनियम जो है उसको आप Fission नहीं कर पाते, ओनली बहुत कम मात्रा में यूरेनियम जो होता है Fission होता है। अगर आप किस तरह से सारा का सारा यूरेनियम जो है उसका Fission कर पाते हो, अब तक हम नहीं कर पाए, लेकिन अगर आप कर सकते हो, तो अगर आपके पास एक किलो यूरेनियम टू थर्टी फाइव है, उसका अगर आप Fission करो तो आप तीस हजार साल तक इस Bulb को जगा सकते हो। तीस हजार साल तक, ऑलमोस्ट आने वाली 500 पुश्तें, 500 जनरेशन्स। तो अब जस्ट आपको आइडिया देने के लिए कि भाई तीस हज़ार साल कितने होते हैं, जो इजिप्ट में पिरामिड्स थे उनकी उम्र ऑलमोस्ट पाँच हज़ार साल माना जाता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन, हमारे देश की जो बहुत इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन थी हड़प्पा सिविलाइजेशन, उसकी उम्र भी अराउंड पाँच हज़ार साल माना जाता है। हड़प्पा के टाइम पर अगर किसी ने एक Bulb लगाया था, वो Bulb आज तक जल रहा होगा, वही नहीं आज से पच्चीस हज़ार साल और जलता रहेगा, एक किलो यूरेनियम। तो आज तक तो ज़िंदगी ने आपको Baba ji का ठुल्लू दिया होगा, लेकिन आपके पास अभी मौका है कि आपकी फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ करने का। जाने से पहले एक Bulb लगा कर चले जाओ। तीस हज़ार साल तक आपकी आने वाली पुश्तें आपको याद करती रहेंगी कि बाबा Bulb लगा कर गए थे या बीबी Bulb लगा कर गई थी। जिक्र इसका हिस्ट्री बुक्स में होगा, Baba ji का Bulb. तो ये कहानी थी Baba ji के Bulb की। नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे कि भाई Fission प्रोसेस जितना भी हमने अब तक पढ़ा हुआ है उससे अलग कैसे है। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई इस न्यूक्लियर चैप्टर को अच्छी तरह से समझने के लिए इस न्यूक्लियर प्लेलिस्ट में सारे के सारे वीडियोस को आप सीक्वेंस में देखिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you so much, शुक्रिया।